पनीर तो आपने बहुत अलग-अलग तरीके से खाया होगा पनीर टिकका, पनीर मक्खन वाला, पनीर शाशलिक, पता नहीं कितने तरीके से पनीर खाया होगा बड़ I am sure आपने कभी ये वाला पनीर नहीं खाया होगा जो हमारी अगली रेसिपी है मैं बना रही हूँ तो शुरू करते है बनाना इसके लिए सबसे पहले हम पनीर को ग्रील करने के लिए रखेंगे इसको मैंने कुकी कटर से बहुत अच्छा राउंड शेप में कट कर लिया है So what I am going to do is I'll put some oil into my grill pan I'll just place this paneer straight on to a warm pan इसको हम होने देते अच्छे से ग्रिल दोनों तरफ मुझे अच्छे से ग्रिल माक चाहिए जब तक पनीर ग्रिल होता है हम शुरू करते हैं सालसा हमें चाहिए बहुत सारे mango mango को मैंने बहुत छोटे-छोटे cubes में काटा हुआ है अभी मैं इसमें एड कर रही हूँ छोटे वाले राजमा जो मैंने पहले से बॉई करके रखे है अब इसमें मैं एड करूँगी तीरो कलर के bell peppers थोड़े से रर, थोड़े से यलो, ग्रीन वन्स मुझे मैंगो सालसा थोड़ा सा स्पाइसी पसंद है मैं यूज कर रही हूँ अपना देसी वाला ग्रीन चिली इसमें जाएंगे अनियन ग्रीम्स एक बार पनीर चेक कर लेते हैं कि यूज सी नाइस ग्रिल गोल्डन कलर एडिस वां इस वां इस वां इसके अंदर एक गार्लिक भी चाहिए जिसको मुझे फाइनली चॉप करना है यूज मेक इट फाइनली चॉप एक हलका सा गार्लिक का फ्लेवर राएगा जो बहुत अच्छा लगेगा इसको कर देते हैं अच्छे से मिक्स कि यूज सी हाओ ब्यूतिफुल इस लुकिंग इसके अंदर हम डालते हैं थोड़ा सा सॉल्ट हॉट अंचिली सॉस जिस्ट राउं वां एन हाफ स्पून अच्छे से को कर देते हैं मिक्स एक बहुत ही अच्छा क्रंच डालने के लिए मैं इसमें एड कर रहे हूं थोड़ी सी टाको चिप्स ऐसे ही हाथ से ही क्रश करके इसमें एड कर दे जिस मेक्षियर जब आप सर्फ कर रहे हो उसी टाइम पर ये डाले अधर्वाइस ये बहुत सौगी बन जाएगी अधर्वाइस ये बहुत सौगी बन जाएगी and taste it before you serve amazing तो चलिए इसकी करते हैं प्लेटिं मैं ले रहे हूं एक सुंदर सा मातीनी ग्लास इसमें नीचे डाल रहे है जोड़ा सा mango salsa and now what I am going to do is I am taking the taco chips and I will just put it across the glass and mango salsa the yummiest mango salsa इसको पूरे भरेंगे उपर तक and now what I am going to do is इसके बीच मैं थोड़ी सी जगे बना रहे हूं पनी जाएगा इसमें और हम लेते है ये पनीर को यहां से and we'll straight away put it into the cavity हमने बना के रखी है उसमें हम प्लेस करेंगे just make sure that it stands properly and little more salsa a bit on it so what you say कभी खाया है ये वरजिन salsa ये पनीर का जोडों मिक्स करके कितने प्यारे लग रहे है इसको खुद बनाये and खुद टेस्ट करिये मेरे कहने पर मच जाये तो आपको मेरी ये पनीरेंज salsa की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक, शेर and do subscribe only on Megna's food magic